जय हिंद my dear students. तो सच में जो है ना, ये आपका 20 डेज जो है वो आपका गेम चेंजर डे होने वाला है, ठीक है। क्योंकि ये 20 डेज में जो है आपका 10 दिन के अंदर में तो हम लोग पूरा कंप्लीट आपका जो जितना भी Science है, यानी कि Science में आपका बायोलॉजी छोड़कर, क्योंकि आपको पता है कि बायोलॉजी जो है वो इस चैनल पे आपका नहीं चलता है, यानी फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है आपका क्लास 10th student याद रखें, आपका फिजिक्स केमिस्ट्री जो है वो आपका क्वेश्चंस के साथ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ विथ आपका टेस्ट सीरीज तक और विथ एक एक कॉन्सेप्ट के साथ जो है वो हम लोग कंप्लीट करेंगे अपना 20 डेज़ के अंदर। यानी एक क्वेश्चन जो है वो आपका CBSE term 2 में जो है वो छूटने वाला नहीं है। इस तरह से जो है हम लोग प्रिपरेशन करने वाले हैं 20 days game changer complete science, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना फिजिक्स मैथ का सेशन में। और आज आपका रहेगा सबसे पहले हम लोग फिजिक्स का जो है वो कंप्लीट करेंगे अपना, ठीक है। पार्ट बाय पार्ट में आपका रहेगा, ये आपका फर्स्ट पार्ट है, उसी तरह से सेकंड, इस तरह से करके 20 वीडियोस के अंदर आपका पूरा कंप्लीट फिजिक्स जो है वो देने का कोशिश यहाँ किया गया है। तो अगर आपको मज़ा आए, सेशन अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो है हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग इसमें क्लास 10th जो टर्म 2 है आपका Science, उसमें इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर को कवर करने का कोशिश किया गया है। उसके बाद जितना भी इस पार्ट में आपका कवर होता है इलेक्ट्रिसिटी तो ठीक है, नहीं तो बचेगा तो नेक्स्ट पार्ट में। बट 20 पार्ट्स के अंदर आपका पूरा Science यानी फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है वो आपका कंप्लीट होगा। बायोलॉजी का अगर आप जो है चाहिएगा क्लास तो आप एक बार जो है वो कमेंट कर दीजिएगा, इस क्लास के जो है नीचे में आप कमेंट कर दीजिएगा कि आपको बायोलॉजी का भी क्लास चाहिए, तो फिर बायोलॉजी का भी क्लास जो है हम लोग प्रोवाइड करा देंगे। बट अभी आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है आपको 20 डेज़ के अंदर में पूरा कंप्लीट मिलने वाला है। चलिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना CBSE का है ये class 10 science notes chapter 12th electricity. So हम लोग इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर को जो है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में आपका फर्स्ट जो है आपका वो क्या है, इलेक्ट्रिसिटी। इस इलेक्ट्रिसिटी में आपको पढ़ना क्या क्या है, तो आपको पढ़ना है electric current, electric circuit, voltage, electric potential, resistance और जो भी ओम्स लॉ है, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है। तो सारा चीज़ हम लोग नीचे पढ़ेंगे एक एक करके। बस आप लोग क्लास में जुड़े रहिए, मज़ा आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। तो सबसे पहला जो है हम लोग अपना टॉपिक देखते हैं जिसका नाम है electric current. So electric current किसको कहते हैं my dear students, इसको देखेंगे। तो सबसे पहले the flow of electric charge is known as electric current, यानी कि जो आपका इलेक्ट्रिक चार्ज का जो फ्लो है, ठीक है, उस फ्लो को ही हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रिक करंट। क्या कहते हैं फिर से एक बार, the flow of electric charge is known as electric current, यानी कि इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक चार्ज, सपोज एट मानिए इलेक्ट्रिक चार्ज का फ्लो इधर की ओर है, इधर की ओर है, तो आपका करंट का भी जो फ्लो होगा ना वो आपका इधर की ओर ही होगा। यानी कि जो फ्लो ऑफ चार्ज है, इलेक्ट्रिक चार्ज का जो फ्लो है, यानी कि इलेक्ट्रिक चार्ज का जो मूवमेंट है, उसी मूवमेंट को हम लोग इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। आप सिंपल भाषा में ये भी याद रख सकते हैं, ठीक है। यानी the flow of electric charge is known as electric current. And then उसके बाद जो है वो क्या है, उसके बाद है electric current is carried by moving electron through a conductor. याद रखिएगा, एक कंडक्टर के अंदर, कंडक्टर का मतलब क्या होता है, ऐसा सब्सटेंस जो कि इलेक्ट्रिसिटी को अपने अंदर कंडक्ट कराए, फ्लो करे, उस सब्सटेंस को हम लोग कंडक्टर कहते हैं। सो ऐसा कंडक्टर जिसमें कि इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करे, और वो इलेक्ट्रिक करंट कब उस कंडक्टर में फ्लो करेगा, तो उसका एक छोटा सा डायग्राम मैं आपको देता हूँ। सपोज एट मानिए कि ये आपका एक कंडक्टर है, ठीक है। ये आपका मान लेते हैं यहाँ पे एक लोहा का रड है, ये लोहा का रड। अब इसमें जो है करंट फ्लो कराना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक जो है वायर से इसको कनेक्ट कर दिए दोनों तरफ से, इस तरह से वायर से जो है वो हमने कनेक्ट कर दिया इसको। अब इसमें इलेक्ट्रिसिटी जैसे हम जो है स्विच ऑन किए तो इलेक्ट्रिसिटी जो है फ्लो कब करेगा, जब इसके अंदर इलेक्ट्रॉन का क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का क्या होगा, मूवमेंट होगा। यानी इलेक्ट्रॉन इसके अंदर क्या करेगी, मूव करेंगे, तब जो है वो आपका यहाँ पे इस कंडक्टर के अंदर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगा, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट अगर मान लेते हैं इधर से इधर की ओर है, तो करंट का जो मूवमेंट होगा जस्ट इसका अपोजिट होगा, यानी करंट का मूवमेंट इधर से इधर की ओर होगा। यानी इलेक्ट्रॉन का जो मूवमेंट है, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट अगर इस डायरेक्शन में है तो करंट जो है वो आपका किधर की ओर करेगा, करंट का मूवमेंट जस्ट इसका अपोजिट डायरेक्शन में होता है। ये चीज़ आप याद रखेंगे, ऐसे आगे लिखा हुआ है नोट्स में, हम पढ़ेंगे आगे। चलिए, सो उम्मीद है आप इतना तो समझ ही गए होंगे। Then next देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, by convection electric current flow in the opposite direction of the movement of electrons. यानी कन्वेक्शन के दौरान जो इलेक्ट्रिक करंट है उसका जो फ्लो है वो आपका अपोजिट डायरेक्शन में होता है, जिधर की ओर इलेक्ट्रॉन मूवमेंट कर रही है उसका अपोजिट डायरेक्शन में जो है वो आपका मूवमेंट होगा किसका, करंट का, जिसको कि मैंने आपको डायग्राम के थ्रू जो है वो बता दिया है। सो उम्मीद है इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। काफ़ी आराम से हम लोग पूरा इस सीरीज़ को कंप्लीट करेंगे। 20 डेज में आपका पूरा जितना भी न्यूमेरिकल्स है सारा कर लेंगे, इससे बाहर आपको पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सो न्यूमेरिकल्स जो है आपका जितना थ्योरी पार्ट है, जितना भी आपका क्या बोलते हैं उसको क्वेश्चन आंसर है, सारा हम लोग कंप्लीट करेंगे 20 डेज के अंदर फिजिक्स और केमिस्ट्री का। अगर इसी तरह का लेक्चर आपको बायोलॉजी का भी चाहिए तो आप एक बार कमेंट कर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में।
पिन कर दीजिएगा, हम लोग जो है उसको भी देख लेंगे। चलिए सो then उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है electric circuit. So electric circuit किसको कहते हैं, अब हम लोग इसको पढ़ने जा रहे हैं। सो इलेक्ट्रिक सर्किट किसको कहते हैं? So electric circuit is a continuous and close path of the electric current, यानी एक इलेक्ट्रिक करंट का जो है कंटिन्यूअस और एक क्लोज्ड पाथ जो है वो आपका बनाता है क्या चीज, तो वो आपको बनाता है कौन, इलेक्ट्रिक सर्किट। इलेक्ट्रिक सर्किट जो है वो एक आपका क्या बनाता है, कंटिन्यूअस एक क्लोज्ड पाथ बनाता है। और क्या बनाता है, <clears throat> हाँ सॉरी, इलेक्ट्रिक सर्किट जो है आपका कंटिन्यूअस एक क्लोज पाथ बनाता है। सो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। मैं बार बार इसलिए रट रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए, एग्जाम में आए तो आपको अभी ही याद हो जाए, क्लास के दौरान ही जो है वो आपको याद हो जाए, इसलिए मैं जो है वो आपको बार बार रट के जो है वो बता रहा हूँ। सो इलेक्ट्रिक सर्किट के बारे में मैंने अभी आपको बताया क्या कि वो एक क्लोज्ड पाथ बनाएगा जिसमें कि एक करंट जो है वो कंटिन्यूअस फ्लो करे। क्या करे, कंटिन्यूअस फ्लो करे। उस सर्किट को ही हम लोग इलेक्ट्रिक सर्किट बोलते हैं। जैसे फॉर एन एग्जांपल ले लेते हैं, तो एग्जांपल जैसे कि हम आपको यहाँ पे लेके दिखाते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल के लिए एक काम करते हैं, इसको जो है थोड़ा सा पतला ले लेते हैं। चलिए हाँ, तो देखिए एग्जाम्पल के लिए जैसे कि हम मान लेते हैं एक यहाँ पे ये बैटरी है, ये हमारा बैटरी है छोटा सा, इससे हमने वायर कनेक्ट किया इस तरह से। ये यहाँ पे मान लेते हैं ये हमारा स्विच्ड है, ये इस तरह से स्विच है। उसके बाद ये इस तरह से गया, ये गया, यहाँ पर हम एक बल्ब जो है वो कनेक्ट कर लेते हैं, ये हमारा बल्ब है, ठीक है। इसको हमने कनेक्ट कर लिया वायर से, और इस वायर को ऐसे ले जाके ऐसे करके ऐसे इसमें बैटरी से जाके जोड़ दिया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ से जो है करंट निकलेगा बाहर, इस तरह से जो है वो करंट बाहर निकलेगा, करंट जो है वो बाहर निकलेगा, बाहर निकलेगा, बाहर निकलेगा, ऐसे जाएगा बल्ब के अंदर, बल्ब जो है वो ग्लो करेगा, बल्ब जो है इस तरह से इस, सॉरी ये क्या हो गया, बल्ब जो है वो इसके अंदर जो है वो क्या करेगा, ग्लो करेगा, इस तरह से ये बल्ब जलना स्टार्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर एक करंट जो है, सॉरी ये जो सर्किट बना, ये सर्किट पूरा क्लोज्ड सर्किट है, पूरा देखिए ये क्लोज्ड सर्किट है, इसी के अंदर करंट बार बार फ्लो कर रहा है, फिर बैटरी के अंदर जा रहा है, फिर करंट फ्लो कर रहा है, ये पूरा एक क्लोज जो है आपका लूप बन गया एक सर्किट का।
इसी सर्किट को हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट, जिसका कि मैंने अभी आपको एग्जाम्पल ऊपर दिया है, ठीक है, सॉरी डेफिनेशन आपको ऊपर पढ़ा है, ठीक है। सो इलेक्ट्रिक सर्किट के बारे में आप पढ़ लिए बढ़िया से। Electric circuit is a continuous and closed path of the electric current. Electric current का एक क्लोज्ड पाथ जो है वो बनाएगा। सो ये सारा जस्ट इसी के जैसा जो है आपको पीडीएफ मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पर, आप वहाँ पे ज्वाइन हो जाइए, वहाँ से आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा, आप पढ़ भी सकते हैं। जैसे जैसे ये लिखा हुआ है, डायग्राम बना हुआ है, सब हूबहू ऐसा ही आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको नोट करने का जरूरत नहीं है, बस आप क्लास में बैठ के जो है वो थोड़ा सा आप रिवाइज करिए अगर पढ़ लिए हैं तो, और अगर नहीं पढ़े हैं अभी तक कुछ भी तो आप प्लीज़ यहाँ पे बैठ के पढ़िए, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट लगे वो अपने नोटबुक में नोट कर लीजिए, बाकी इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपका एक्सप्रेशन ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। अब इलेक्ट्रिक करंट का कैसे एक्सप्रेशन करेंगे उसके बारे में है, तो देख लेते हैं क्या है कैसे है। Electric current is denoted by I। ये तो सबको पता है कि इलेक्ट्रिक करंट को हम लोग किससे डोनेट करते हैं, इस तरह से आई से डोनेट करते हैं। चलिए then उसके बाद नेक्स्ट है electric current is express by the rate of flow of electric charge. यानी कि इलेक्ट्रिक करंट को हम बोल सकते हैं कि जितना फ्लो हो रहा है इलेक्ट्रिक चार्ज किसी एक कंडक्टर में, या फिर रेट ऑफ फ्लो मीन्स, यानी कि रेट ऑफ फ्लो यहाँ पे जो यूज़ किया गया है वर्ड, इस जगह पे जो ये रेट ऑफ फ्लो यूज़ किया गया है, इसका मतलब ये है इलेक्ट्रिक करंट के लिए electric current is express by the rate of flow of electric charge, यानी इलेक्ट्रिक चार्ज एक कंडक्टर में जितना रेट ऑफ फ्लो से जो है क्या कर रहा है, फ्लो कर रहा है उस कंडक्टर के अंदर। तो रेट ऑफ फ्लो का मतलब ये है कि the amount of charge flowing through a particular area in a unit time, यानी कि एक पर्टिकुलर एरिया में, यानी कि सपोज मैं अगर आपको यहाँ पे एक डायग्राम बना के दिखाऊं, इस जगह पे अगर मैं आपको यहाँ पे डायग्राम बना के दिखाऊं, तो जैसे कि ये एक पर्टिकुलर, ये एक कंडक्टर है, ये कंडक्टर है आपका कंडक्टर। अब इस कंडक्टर के अंदर जो है, कंडक्टर के अंदर एक इलेक्ट्रिक करंट का जो है फ्लो हो रहा है, इलेक्ट्रॉन फ्लो इधर कर रहा है तो करंट आपका फ्लो इधर करेगा, ये आपका करंट का फ्लो है अपोजिट डायरेक्शन में, अगर इलेक्ट्रॉन का फ्लो उधर की ओर है तो। चलिए सो यहाँ पे करंट का जो है ये फ्लो इस डायरेक्शन में होगा, उल्टा डायरेक्शन में, यानी इधर की ओर करंट का फ्लो है और उधर की ओर जो है आपका इलेक्ट्रॉन का फ्लो है। सो मैं आपको क्या बता रहा था यहाँ पर, क्या चीज़ कि the amount of charge flowing through a particular area in unit time, यानी कि एक सेकेंड के अंदर किसी एक खास एरिया में, सपोज मान लेते हैं कि इस इतने दूर में कितना जो है वो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो किया है, यानी कि इस खास एरिया में, एक यूनिट एरिया में, एक यूनिट यानी एक फिक्स्ड एरिया के अंदर एक सेकेंड के अंदर कितना यहाँ पे चार्ज जो है फ्लो किया इस कंडक्टर के अंदर, इसी को बोलते हैं रेट ऑफ फ्लो। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रेट ऑफ फ्लो। सो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। सो यहाँ पे क्या है, the amount of charge flowing through the particular area in unit time, यानी कि यूनिट टाइम का मतलब है 1 सेकेंड 2 सेकेंड, उसके अंदर कितना अमाउंट ऑफ चार्ज फ्लो हुआ है उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, जिस एरिया मैंने आपको यहाँ पे ये बताया, ठीक है, कि इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर जो है वो कितना इलेक्ट्रॉन फ्लो हुआ है इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर। चलिए, सो उम्मीद है समझ गए होंगे इसके बारे में। अब यहाँ पे इस डायग्राम के थ्रू आप समझ लीजिए क्या है। डायग्राम में जो है ये यहाँ पर बैटरी है, बैटरी से इस तरह से कनेक्शन जो है वो किया हुआ है, ये इस तरह से कनेक्शन है। अब यहाँ पे क्या दिखा रहा है कि ये वाला जो डायग्राम है यहाँ पर, ये वाला, ये फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज का है। पॉजिटिव चार्ज का फ्लो इधर की ओर है और निगेटिव चार्ज का फ्लो जो है वो इधर की ओर है। बैटरी में आपका दो होता है ना पोल, पॉजिटिव और निगेटिव, तो वही बोल रहा है। सो पॉजिटिव का पॉजिटिव डायरेक्शन होगा, पॉजिटिव वाला इस तरह से फ्लो करेगा अपना, ठीक है, और निगेटिव बैटरी में देखिए इस साइड है तो निगेटिव वाला अपना इस तरह से फ्लोइंग करेगा। सो उम्मीद है आप समझ रहे होंगे सारा कहानी कैसे है क्या है। तो यही आपको इस डायग्राम में जो है वो दिया हुआ है। मैं थोड़ा सा क्लीन करके आपको थोड़ा देर दे देता हूँ टाइम कि आप जो है वो देख ले ध्यान से। चलिए, सो देख लिए, यही डायग्राम है आपका फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज का, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन का जो है वो यहाँ पे दिया हुआ है। चलिए, सो यही है convection of flow of electric charge. Then उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट वाला लाइन पढ़ते हैं क्या है। If a net electric charge, so याद रखिएगा चार्ज का डोनेशन हम लोग क्यू से करते हैं। सो नेट इलेक्ट्रिक चार्ज अगर हम देखें, flow through a cross section of conductor in time t, then, यानी कि यहाँ पे अगर मैं नेट इलेक्ट्रिक चार्ज देखना चाहूँ, जिसको कि आई से डोनेट करता हूँ, सो नेट इलेक्ट्रिक यहाँ पे, सॉरी क्या है, हाँ नेट हम यहाँ पे electric charge flowing through a cross sectional area एक कंडक्टर के अंदर, यानी अगर ध्यान से सुनिएगा फ्रेंड my dear, कि अगर एक net electric charge divided by time कर देते हैं, टोटल टाइम, यानी कि एक नेट चार्ज निकाले कि टोटल चार्ज जो है कितना टाइम के अंदर जो है फ्लो किया, तो वहाँ पे जो चीज़ निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, तो वो आपका निकल के आएगा इलेक्ट्रिक करंट, कि कितना उस सर्किट के अंदर, कितना उस कंडक्टर के अंदर करंट जो है फ्लो किया है। यानी अगर मैं आपसे सिंपल भाषा में बोलूँ <coughs> सॉरी, यानी मैं आपको सिंपल भाषा में यहाँ बोलना चाहूँ तो इलेक्ट्रिक करंट का डेफिनेशन हो जाएगा क्या, कि net charge Of a conductor flowing, sorry, net charge flowing through a conductor in a particular time is called electric current। यानी नेट चार्ज जो है एक पर्टिकुलर टाइम के अंदर फ्लो हो रहा है उस कंडक्टर के अंदर, इसको ज्ञात करना, इसको कैलकुलेट करना ही होता है आपका क्या, इसका कैलकुलेट करना ही होता है इलेक्ट्रिक करंट। सो उम्मीद है आप इलेक्ट्रिक करंट के बारे में समझ गए होंगे, उसका डेफिनेशन जो है आप समझ गए और उसका फॉर्मूला आप याद रखेंगे। उसका फॉर्मूला क्या होता है, इलेक्ट्रिक चार्ज, इलेक्ट्रिक करंट को आई से डिनोट करते हैं, तो I is equal to electric charge को Q से और टाइम को T से। So I is equal to Q divided by T जो है वो आप याद रखेंगे। The next, where I is electric current, Q is net charge and T is time in a second। याद रखिएगा यहाँ पर जो नीचे T है वो आपका सेकेंड में होना चाहिए, टाइम आपका क्या होना चाहिए, सेकेंड में होना चाहिए। मैं यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ इस चीज़ को। टाइम जो है आपका कैसा होना चाहिए, सेकेंड में होना चाहिए। चलिए then next, जो एसआई यूनिट है, अब उस एसआई यूनिट के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो जो एसआई यूनिट है आपका किसका, तो SI unit of electric charge. Electric charge का एसआई यूनिट आप याद रखिएगा कूलम्स होता है। Then next, सो ये सब चीज़ आप याद रखेंगे कि जो एसआई यूनिट है आपका चार्ज का या फिर इलेक्ट्रिक चार्ज का, वो आपका कूलम्स होता है। अब एक आपसे जो है एग्जाम में पूछ लेगा एक दो नंबर का क्वेश्चन, क्या चीज कि डिफाइन करो 1 कूलम। 1 कूलम <coughs> को डिफाइन करो, तो आप कैसे करेंगे, तो याद रखेंगे 1 कूलम का डेफिनेशन ऐसा हम लोग नीचे पढ़ेंगे, बट आप यहाँ पे थोड़ा सा याद रखिए 1 coulomb is nearly equal to, अगर आपसे सिंपल सा अगर एक नंबर में पूछ देता है कि 1 कूलम जो है वो नियरली किसके इक्वल होगा न्यूमेरिकल वैल्यू में, तो याद रखेंगे 6 × 10 का पावर 18 इलेक्ट्रॉन्स। यहाँ पे ये 10 इंटू में नीचे 18 नहीं लिखा है, 10 का पावर 18 है। 10 का पावर 18 का मतलब है कि यहाँ पर जो है वो छोटा सा मतलब बढ़ जाए, यहाँ पर जो है ये 10 का पावर 18 है, ठीक है। इस तरह से जो है वो इस जगह पे ये लिखा हुआ है। <coughs> सो एक कूलम जो है न्यूमेरिकल वैल्यू में कितने के इक्वल होता है, तो आप समझ गए कि एक कूलम जो है न्यूमेरिकल वैल्यू में 6 × 10 का पावर 18 इलेक्ट्रॉन के इक्वल होता है। और इलेक्ट्रिक करंट का अगर एसआई यूनिट आपसे पूछ दे तो इलेक्ट्रिक करंट का जो एसआई यूनिट होगा वो आपका एम्पियर होता है, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। एम्पियर का डेफिनेशन अगर पूछ दे, देखिए कितना इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है इस नोट्स के अंदर है और इससे बाहर आपका आएगा भी नहीं, ये भी ध्यान रखेंगे। तो अगर आपसे एम्पियर का डेफिनेशन पूछ दे, एम्पियर का, कि एम्पियर को बताओ कि एम्पियर का डिफाइन आप कैसे करेंगे, तो आप बोलेंगे अच्छा ठीक है, तो लोग कर देते हैं एम्पियर का डेफिनेशन।
बोलेंगे ampere is the flow of electric charge, यानी एम्पियर जो है वो इलेक्ट्रिक चार्ज का फ्लो है थ्रू ए सरफेस, एक सरफेस के अंदर कितना इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो हो रहा है एट ए रेट ऑफ, कितने रेट के अंदर, तो 1 कूलम पर सेकेंड, यानी कि हर एक सेकेंड में 1 कूलम अगर आपका जो है चार्ज फ्लो हो रहा है किसी एक सर्किट के अंदर, किसी एक कंडक्टर के अंदर, तो उसी को हम लोग इलेक्ट्रिक चार्ज बोलते हैं और उसी को हम लोग एम्पियर बोलते हैं। यानी कि अगर हम आपको बताएं, अगर हम आपको यहाँ पे फार्मूला थोड़ा सा दिखाएं क्या चीज़ का, ध्यान से देखिएगा। अगर मैं आपको इलेक्ट्रिक चार्ज का फार्मूला दिखाऊं तो इलेक्ट्रिक चार्ज का फार्मूला क्या था, ओ सॉरी <laughs> इलेक्ट्रिक करंट का, चार्ज का नहीं, इलेक्ट्रिक करंट का अभी मैंने आपको फार्मूला बताया था कि नेट चार्ज अपॉन में टाइम, जो कि सेकेंड में होना चाहिए, ठीक है। सो इलेक्ट्रिक करंट का ऐसा यूनिट क्या होता है, इलेक्ट्रिक करंट का ऐसा यूनिट एम्पियर होता है। तो एक एम्पियर, 1 एम्पियर कब होगा, ये 1 एम्पियर कब होगा, जब एक कूलम्ब का चार्ज, कूलम्ब क्यों हुआ, क्योंकि चार्ज का ऐसा यूनिट कूलम्ब होता है, तो 1 कूलम्ब लिखेंगे। और टाइम का ऐसा यूनिट सेकेंड में होता है, मैंने बताया भी था कि नीचे वाला जो टाइम था वो सेकेंड में होगा, हाईलाइट ऊपर किया था कि हाईलाइट कर देते हैं। तो आपको डेफिनेशन में बोला है कि एक सेकेंड के अंदर 1 कूलम चार्ज फ्लो होगा, तो यहाँ से एक से एक कट जाएगा, तो 1 एम्पियर का आपका यहाँ पे चार्ज जो है फ्लो हो जाएगा, यानी करंट आपका ये 1 एम्पियर का फ्लो होगा। तो 1 एम्पियर का अगर आपसे डेफिनेशन पूछे या फिर एम्पियर का आपसे डेफिनेशन पूछे, तो अब उम्मीद है आप बता देंगे कि 1 कूलम्ब का चार्ज जो है वो एक सेकेंड के अंदर फ्लो हो, तो उसी को हम लोग बोलते हैं एम्पियर। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं एम्पियर। सो बस my dear friend वही यहाँ पर लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है, ampere is the flow of electric charge through a surface. एक सरफेस से इलेक्ट्रिक चार्ज का फ्लो होता है एट अ रेट, किसी रेट के अंदर ऑफ 1 कूलम पर सेकेंड। एक कूलम के अंदर कितना, यानी कि एक कूलम का चार्ज एक सेकेंड के अंदर कितना फ्लो हो रहा है, उसी को हम लोग बोलते हैं एम्पियर। उसको जो नापते हैं उसको हम लोग एम्पियर में नापते हैं, ठीक है। सो उम्मीद है आप एम्पियर के बारे में समझ गए होंगे। Then उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। This means, इसका मतलब यह है कि if 1 coulomb of electric charge flow through a cross sectional in 1 second, यानी एक सेकेंड के अंदर जो है, इसका मतलब ये है आपका कि the rate of 1 coulomb per second का मतलब ये है कि एक कूलम का चार्ज जो है एक सेकेंड के अंदर उस एरिया के अंदर कितना जो है फ्लो हो रहा है, इसका मतलब ये है। और वो आपका इक्वल होगा 1 एम्पियर के, जो कि मैंने आपको नीचे फॉर्मूला के थ्रू बता भी दिया है। यानी 1 ampere is equal to 1 coulomb upon में 1 सेकेंड, ये आपका यहाँ पे बनेगा, जो कि नीचे आपको मैंने जस्ट अभी फॉर्मूला जो है वो बना के यहाँ पे दिखाया है, ठीक है। चलिए, सो उम्मीद है मज़ा आ रहा होगा पढ़ने में। काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है मैंने आपके लिए लाया है नोट्स के जरिए, और ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो बन जाता है आपके लिए।
Then next देखते हैं, नेक्स्ट है आपका small quantity of electric current. अब इलेक्ट्रिक करंट का कुछ स्मॉल क्वांटिटीज देख लेते हैं कि इलेक्ट्रिक करंट को मतलब कि स्मॉल क्वांटिटीज में कैसे डोनेट करते हैं, उनके बारे में थोड़ा सा हम लोग समझेंगे। So small quantities of electric current is expressed in milli ampere में एक्सप्रेस कर सकते हैं, माइक्रो एम्पियर में एक्सप्रेस कर सकते हैं। Small quantity of electric current को हम लोग मिली एम्पियर, माइक्रो एम्पियर में भी एक्सप्रेस कर सकते हैं। सो मिली एम्पियर को हम लोग MA से लिख सकते हैं और माइक्रो एम्पियर को हम लोग PA से लिखते हैं। चलिए, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। सो 1 मिली एम्पियर जो है कितना आपका एम्पियर के इक्वल होगा, तो याद रखिएगा 1 मिली एम्पियर जो है वो आपका 10 का पावर -3 एम्पियर के इक्वल होगा। नीचे -3 नहीं, ऊपर -3 होगा। ये थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक है, ठीक है, इसको आप लोग सुधार लीजिएगा। मैं यहाँ लिख देता हूँ <coughs> मैं यहाँ लिख देता हूँ 10 का पावर -3 होगा, ये मिस्टेक है। और यहाँ पर जो माइक्रो एम्पियर है ये आपका 10 का पावर -6 जो है वो एम्पियर होगा, ठीक है, ये आप यहाँ पे सुधार लीजिएगा। चलिए, सो उम्मीद है ये सारा जानकारी आपको जो है मज़ा आ रहा होगा। आप अगर नहीं पढ़े हैं तो आपको जो है ये नया लग रहा होगा, या फिर आप पढ़े होंगे तो आपका रिवाइज हो रहा होगा बढ़िया से। Then उसके बाद एम मीटर किसको कहते हैं, अब एम मीटर को जो हम लोग पढ़ लेते हैं। एम मीटर किसको कहेंगे? सो एम मीटर आपका एक एपरेटस यानी एक ये डिवाइस होता है जो कि आपको मेजर करता है an ammeter to measure electric current in a circuit. यानी अगर एक सर्किट में आपको करंट को मेजर करना है, अगर एक सर्किट में आपको करंट का मेजर करना है तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि बताओ हम कौन सा मीटर यूज़ करेंगे। एग्जाम में केस बेस्ड एमसीक्यू अगर आपसे आता है, कुछ एक केस देगा, उस केस के अंदर घर का जो है आपको केस देगा, घर के अंदर एक मीटर दिखाएगा और उस मीटर के अंदर जो है एक वायर रहेगा, कहेगा कि हम इस घर के अंदर जो है नापना चाहते हैं कि कितना करंट फ्लो हो रहा है, तो बताइए कि आप कौन से मीटर से नापेंगे। तो आप वहाँ पे आंसर देंगे एम मीटर, क्योंकि हम लोग इलेक्ट्रिक करंट को किससे नापते हैं, तो इलेक्ट्रिक करंट को हम लोग एम मीटर से नापते हैं। सो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। चलिए then charge, अब आया चार्ज का बारी। सो चार्ज पे हम लोग पढ़ लेते हैं कि चार्ज क्या है, कैसे है, इनके बारे में अब हम लोग थोड़ा जानकारी ले लेते हैं। सो चार्ज आपको पता है कि लाइक चार्ज और अनलाइक चार्ज दो चार्जेस होते हैं। So like masses, the charge is fundamental property of matter. Matter का चार्ज जो है वो एक फंडामेंटल प्रॉपर्टीज है जो कि दो टाइप्स का होता है, टू टाइप्स का होता है। पहला पॉजिटिव चार्ज और दूसरा निगेटिव चार्ज। ये तो छोटा मोटा कॉन्सेप्ट सबको पता है। सो पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज के बारे में हल्का सा पढ़ लेते हैं जल्दी जल्दी, क्योंकि ये सब आपको पता होगा, मुझे भी पता है कि आपको पता है। So the charge acquired by a glass rod when rubbed with Silk is called positive charge. यानी एक ग्लास रॉड पर जो कि रब्ड करते हैं एक सिल्क से, ठीक है, यानी कि एक ग्लास रॉड जो है, एक रड है जिसको कि हम लोग जो है किसके साथ, एक सिल्क के साथ जो है वो रगड़ रहे हैं, ऐसे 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 रगड़ रहे हैं। या फिर अगर मैं इसका एग्जांपल ला लूँ तो आप एक सिंपल सा एग्जांपल ले लें, आप अपने दोनों हाथ को एक दूसरे के साथ जो है वो ऐसे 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 रगड़ रहे हैं, ठीक है। तो आप जब उसको रगड़ते हैं तो वहाँ पर जो है आपका पॉजिटिव चार्ज का जो है वो जनरेशन और निगेटिव चार्ज दोनों का जो है वहाँ पे जनरेट होता है, ठीक है। चलिए, सो वही बोल रहा है कि पॉजिटिव चार्ज आपका वहाँ पर होता है और charge acquired by ebonite rod when rub with wool is called negative charge. So ये चीज़ आपको यहाँ पे दिया हुआ है, समझ गए। या फिर अगर मैं आपको सिंपल सा भाषा में बताऊं क्या, तो ध्यान दीजिएगा। <laughs> यहाँ पर जो है ये एक आपका मान लेते हैं कोई एक जो है ये इस प्रकार का कोई एक चीज़ है, वस्तु है, ठीक है। इसको और एक बढ़िया से बनाते हैं। मान लेते हैं यहाँ पर जो है वो आपका एक इस तरह से रबड़ जो है वो है, ये एक रबड़ है, ठीक है, रबड़ नहीं, ये मान लेते हैं कि ये लोहा का जो है आपका कोई चीज़ है, वस्तु है, ठीक है। इसके ऊपर जो है वो पॉजिटिव चार्ज है, इसके ऊपर कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज है इस तरफ, ठीक है। और इस तरफ जब पॉजिटिव चार्ज है तो इसका अपोजिट डायरेक्शन में कौन सा चार्ज होगा, निगेटिव चार्ज होगा। ये तो सबको पता है भाई, अगर एक तरफ पॉजिटिव है तो दूसरे तरफ निगेटिव होना ही होना है। सो ये जो वस्तु है किसी अदर वस्तु के साथ, मान लेते हैं यहाँ पर अदर वस्तु कोई रड है, इस रड के साथ जो है ये इसके पास आएगा, इसके पास जब ये आएगा तो जब इस वाले वस्तु पर, यानी इस वाले वस्तु पर इस तरफ पॉजिटिव चार्ज हमको दिख रहा है, तो इधर अपने आप कौन सा चार्ज जनरेट होगा, ये मुझे आप बताएंगे फटाक सी, कौन सा चार्ज जनरेट हो जाएगा। तो इसके पास जो है वो इस साइड कौन सा चार्ज जनरेट हो जाएगा, निगेटिव चार्ज जो है वो जनरेट इधर हो जाएगा। सो उम्मीद है आप समझ रहे होंगे ये सारा चीज़। तो यही खेल आपका होता है पॉजिटिव निगेटिव का। सो वही आपका यहाँ पर बोल रहा है पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज के बारे में। अब यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टीज है, प्रॉपर्टीज को पढ़ लेते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में। चलिए देख लेते हैं my dear student. सो अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं प्रॉपर्टीज चार्ज के बारे में, properties of electric charge, electric charge के प्रॉपर्टीज के बारे में। अगर कोई भी बच्चों को अगर इस चीज़ में, इस वाले कॉन्सेप्ट में डाउट आया है तो एक बार कमेंट कीजिएगा, मैं इसको एक सिंपल एक स्पेशल वीडियो बना के 2-3 मिनट का मैं इस टॉपिक पे समझा दूंगा। वैसे अगर आपके एग्जाम के लिए जो है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बट अगर आपको जानकारी लेना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर ये एग्जाम से रिलेटेड अगर इंपॉर्टेंट होता तो मैं आपको बता देता, बट आपके एग्जाम में नहीं पूछेगा इस तरह का क्वेश्चन। चलिए, So properties of electric charges के बारे में, क्योंकि ये 20 डेज़ का जो है वो एक आपका रखा हुआ जो है 20 डेज़ का एक क्रैश कोर्स जो है ये आपका है Science का, फिजिक्स केमिस्ट्री का, तो मैं इसमें आलतू फालतू चीज़ नहीं पढ़ाना चाहता हूँ, ठीक है। चलिए जो इंपॉर्टेंट है बस उसको हम लोग लेके चलेंगे। बट अगर आपको आलतू फालतू भी पढ़ना है, यानी कि जो आपके एग्जाम से रिलेटेड नहीं है, तो आप जो है वो कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसको एक 2-3 मिनट का क्लास लेके उसको मैं कंप्लीट करा दूंगा, वीडियो में डाल दूंगा, ठीक है। चलिए <clears throat> आप शेयर सब्सक्राइब लाइक जो है वो सारा करते रहिए, तभी मेरा मोटिवेशन हाई रहेगा और मैं जो है धड़ाधड़ धड़ाधड़ 20 डेज़ के अंदर मैं आपका पूरा कंप्लीट कर दूंगा। और अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो मैथ का भी जो है वो 20 डेज़ का टारगेट लेके फुल मैथ जो है वो आपका 20 दिन के अंदर में हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। बट आपका जो है मुझे रिस्पॉन्स अच्छा दिखेगा तब, ठीक है। चलिए हर एक वीडियोज़ पे। अब इसका देखते हैं, इसका प्रॉपर्टीज़ क्या है इलेक्ट्रिक चार्ज का। तो पहला प्रॉपर्टी क्या कहता है, पहला प्रॉपर्टी ये कह रहा है कि unlike charge attract each other, यानी अनलाइक चार्ज जो है, अनलाइक का मतलब है कि अलग अलग चार्ज, अलग अलग का मतलब है कि एक पॉजिटिव चार्ज है तो दूसरा निगेटिव चार्ज है, तो ये दोनों आपस में क्या करेंगे, एक सेकेंड इसको मैं थोड़ा सा दूर दूर बना लेता हूँ। ये एक पॉजिटिव चार्ज है और ये एक आपका निगेटिव चार्ज है, तो ये दोनों आपस में क्या करेंगे, अनलाइक चार्ज अट्रैक्ट करते हैं एक दूसरे के पास। ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। जैसे कि एक मैग्नेट है, मैग्नेट में इधर नॉर्थ पोल इधर साउथ पोल होता है, तो ये दोनों मैग्नेट आपस में अट्रैक्ट कब करेगा, जब इधर नॉर्थ पोल और साउथ पोल हो जाए, यानी कि ये जो पोजीशन है ये दोनों अलग अलग रहे, इधर साउथ पोल रहे इधर नॉर्थ पोल रहे, अलग अलग पोल रहेगा, तभी ये दोनों मैग्नेट जो है वो आपस में क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। समझ गए। तो आपका कब होगा, जब अनलाइक पोल होना चाहिए, यानी अनलाइक चार्ज जो है वो उसके ऊपर होना चाहिए, अनलाइक चार्ज होना चाहिए, तभी ये ऐसा हो सकता है। तो वही बोल रहा है कि unlike charge attract each other, और वहीं पर जो लाइक चार्ज होता है वो रिपेल करेगा, यानी लाइक चार्ज का मतलब है कि सेम साइन होगा, यानी जैसे कि यहाँ पर मैं बताऊँ आपको, सेम साइन का मतलब है जैसे कि ये आपका पॉजिटिव चार्ज है और ये भी आपका पॉजिटिव चार्ज है, तो ये दोनों आपस में दूर भागेंगे, एक दूसरे के पास कभी नहीं आएंगे, ठीक है। यही होता है लाइक चार्जेस। चलिए then इसका नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या कहता है, तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कि the force between two charges varies directly as the product of two charges, यानी इन दोनों चार्जेस के बीच में जो फोर्स लगेगा अट्रैक्ट होने का या फिर रिपेल होने का, यानी कि चिपकने का या फिर दूर होने का, जो भी फोर्स लगेगा। अब अट्रैक्ट भी होगा तो कोई ना कोई फोर्स लग रहा होगा तभी तो अट्रैक्ट हो रहा होगा, एक दूसरे के साथ आके चिपक रहा होगा।
बट दूर भी भाग रहा होगा तो कोई ना कोई तो ऐसा फोर्स होगा जो इन दोनों को दूर भगा रहा होगा। तो वही फोर्स इन दोनों ऑब्जेक्ट के बीच का, इन दोनों साइन के बीच का, इन दोनों चार्जेस के बीच में जो फोर्स लग रहा है वो जो है वो आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसके, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा प्रोडक्ट ऑफ टू चार्जेस, दोनों चार्जेस के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा स्क्वायर ऑफ the distance, यानी उन दोनों के बीच का जो भी डिस्टेंस है। यानी जैसे इस चार्ज में देखें तो इस चार्ज में इन दोनों का बीच का क्या है दूरी, तो इन दोनों का बीच का दूरी मान लेते हैं कि ये है, ये आर दूरी है, सही होता है। तो इस आर का यानी इन दोनों के बीच का जो दूरी है उसका स्क्वायर, <clears throat> उसका क्या स्क्वायर, चलिए कहाँ थे, हाँ, तो उसका square between them of both charges, दोनों चार्जेस के बीच का जो है दूरी को हम लोग उसका स्क्वायर कर देंगे। यानी कि यहाँ पे एक फॉर्मूला आपका बन रहा है, force is equal to Q1 into Q2, यानी पहला चार्ज मल्टीप्लाई दूसरा चार्ज और डिवाइडेड बाई में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल था किसके, दोनों के बीच का दूरी का स्क्वायर के, तो r का स्क्वायर कर देंगे। यहाँ r के नीचे 2 नहीं होगा, r के ऊपर 2 होगा। यहाँ r के नीचे जो है, एक सेकेंड रुकिएगा, मैं इसको जो है वो ठीक करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ r के नीचे जो है ये 2 नहीं होगा, r के ऊपर 2 होगा। इसको मैं यहाँ से मिटा के और r के ऊपर जो है वो मैं 2 लिख देता हूँ, r के ऊपर में 2 होगा, समझ गए। तो Q1 Q2 multiplied by में r का स्क्वायर, यानी अगर मैं यहाँ से अब प्रोपोर्शनल साइन हटाता हूँ तो एक कांस्टेंट जुड़ता है। ये चीज़ अगर आपको नहीं पता है तो आप याद रखेंगे, तो आपका एक नया फार्मूला बन के आएगा। प्रोपोर्शनल का मतलब है कि यहाँ पर देखिए F के बगल में कैसा साइन लगा है, F के बगल में देखिए इस तरह का साइन लगा है, इस तरह का लगा है ना। लेकिन अब इस तरह के साइन को हटा के मैं यहाँ पे इक्वल का साइन डाल दूँ, देखिए अब यहाँ पे इक्वल का साइन दिख रहा है, इक्वल का साइन डालूँ तो यहाँ पे एक कांस्टेंट जो है वो जुड़ जाता है जिसका नाम के होता है, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं कांस्टेंट। सो ये के जो है आपका कांस्टेंट है, तो अब बनेगा एक नया formula, force is equal to K Q1 Q2 by में आर स्क्वायर. चलिए, सो के यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट होता है। सो ऐसा यूनिट क्या बना चार्ज का, तो कूलम्ब, पहले ही पढ़ के आए हैं। 1 coulomb is equal to 1 ampere multiplied by में 1 सेकेंड होगा, ठीक है। यानी कि अगर यहाँ पर देखें क्या चीज, <laughs> एक सेकेंड रुकिएगा, 1 कूलम यानी कि चार्ज हो जाएगा, कूलम का मतलब, ठीक है, कूलम का मतलब चार्ज यानी Q हो जाएगा, is equal to ampere यानी करेंट हो जाएगा, इनटू टाइम यानी कि सॉरी सेकेंड यानी कि टाइम हो जाएगा। यानी Q is equal to I into T जो है वो आपका यहाँ बन रहा है। ये फॉर्मूला कहीं हम लोग देख के नहीं आए हैं। अब कहेंगे कि ये भैया आप कहाँ से फॉर्मूला बना लिए, ये कहाँ से आप फॉर्मूला बना लिए, Q is equal to I multiplied by में T। अरे my dear student, आप ध्यान से जो है इस चीज़ को देखिए, यहाँ पे जो लिखा हुआ है इस चीज़ को आप ध्यान से देखिए, ये इस चीज़ को। 1 कुलम, कुलम का मतलब हुआ चार्ज, तो चार्ज का हम लोग Q से डोनेट करते हैं शॉर्ट में, तो मैंने जो है वो यहाँ पर आपको यहाँ पे ये Q लिख दिया। उसके बाद 1 एम्पियर, एम्पियर का मतलब करंट होता है, तो मैंने यहाँ पर I लिख दिया। मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई का साइन लिख दिया। सेकेंड का मतलब टाइम होता है तो मैंने यहाँ पे टाइम दे दिया। तो आपका एक यहाँ पे एक फार्मूला बन के आ जाता है सामने। तो मैं अब यहाँ पे ध्यान से देखना चाहूँ तो अरे यार ये तो एक मैं फार्मूला पढ़ के आया था अभी जस्ट, किसका, इलेक्ट्रिक करंट का। क्या पढ़े थे, तो electric current is equal to, थोड़ा सा जूम करना पड़ेगा लगता है, हाँ चलिए। सो क्या पढ़ के आए थे कि इलेक्ट्रिक, ओहो पढ़ के आए थे कि electric current is equal to net charge यानी कि Q divide by time, जो कि सेकेंड में होना चाहिए। किस में होना चाहिए, इन सेकेंड। ये चीज़ पढ़ के आए थे, मैंने हाईलाइट किया था कि सेकेंड को जो है आप याद रखिएगा कि टाइम उसका सेकेंड में होता है इलेक्ट्रिक चार्ज का। तो ये वाला फार्मूला अभी जस्ट हम लोग पढ़ के आए हैं और इसी से जो है वो इस फार्मूले का निर्माण हुआ है जो कि नीचे लिखा हुआ है। अगर मैं यहाँ से जो है इस टाइम को, मैं यहाँ से इस टाइम को इधर आई के तरफ ले जाऊँ तो क्या बनेगा, तो अब बनेगा यहाँ पर Q is equal to I के तरफ अगर मैं ले जाऊँगा तो I multiplied by में T बन जाएगा। तो यही फार्मूला तो नीचे लिखा हुआ है, Q is equal to I multiplied में T। देखिए Q is equal to I multiply में T लिखा हुआ है। सो उम्मीद है आप समझ रहे होंगे ये सारा चीज़। तो यहाँ पे आपका वही कहानी बन के आया। So 1 coulomb is equal to 1 ampere into में 1 सेकेंड। यानी मैं आपको इसलिए यह बताना चाहता हूँ कि अगर अब आपसे 1 कूलम का डेफिनेशन पूछ दे, ओह सॉरी, अब आपसे 1 कूलम का डेफिनेशन पूछ दे तो आप सिंपल सा लिख सकते हैं कि 1 कूलम का डेफिनेशन क्या हो जाएगा कि जिसमें 1 एम्पियर का करंट जो है 1 सेकेंड के अंदर में फ्लो करे उसी को हम लोग 1 कूलम बोलते हैं। सो उम्मीद है आप समझ रहे होंगे ये सारा चीज़। मैं आपको क्यों पढ़ा रहा हूँ यह भी मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए, so those quantity of charge which flow through a circuit when 1 ampere of current flow through in, 1 ampere का करंट कब फ्लो होगा, जब 1 सेकेंड में अगर कोई फ्लो करता है अगर 1 एम्पियर का करंट, तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, 1 कूलम चार्ज बोलते हैं। ये देखिए आपका यहाँ पर डेफिनेशन लिखा भी हुआ है। 1 कूलम चार्ज का क्या डेफिनेशन लिखा हुआ है कि जब 1 कूलम चार्ज का डेफिनेशन ये है कि 1 एम्पियर का करंट 1 सेकेंड के अंदर में फ्लो करे तो उसी को हम लोग 1 कूलम चार्ज बोलते हैं। चलिए then next अब देखते हैं अब हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक क्या है। उम्मीद है इतना सारा चीज़ तो है आपको पढ़ के मज़ा आ ही गया होगा। Then next अब हम लोग देखेंगे electric potential and potential difference, इसको अब हम लोग पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं।
तो अब बारी आपका electric potential and potential difference के बारे में, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग समझेंगे पोटेंशियल यानी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल किसको कहते हैं। सो क्या कह रहा है, the amount of electric potential energy. ध्यान से सुनिएगा, पोटेंशियल एनर्जी आप पढ़े होंगे 9th class में, ठीक है। सो जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी का जो अमाउंट है किसी एक पॉइंट पर, एक खास पॉइंट पर, सपोज मानिए मेरे पास जो है वो एक ये पॉइंट है, रेड कलर का आपको दिख रहा है, इस पॉइंट पर हमको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है, सॉरी हाँ, इस पॉइंट पर हमें इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना है। तो हम देखेंगे कि इस पॉइंट पर जो है कितना इलेक्ट्रिसिटी द्वारा एनर्जी लगाया गया है, ठीक है, ये चीज़ हम वहाँ देखेंगे। तो जो हम वहाँ पे नापते हैं यानी amount of electric potential energy at a point, किसी एक पॉइंट पर जो आपका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी जो है एक पॉइंट पर जो नापा जाता है, ठीक है, जो अमाउंट होता है उसी को कहते हैं is called a electric potential. अब पोटेंशियल डिफरेंस किसको कहते हैं, तो the difference in the amount of electric potential energy between two points. अब एक पॉइंट पे जो हम लोग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी को जो है वो क्या कर रहे हैं, नाप रहे हैं, तो हम उसको बोल रहे हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। बट अगर हम किन्हीं दो पॉइंटों के बीच में, अब हम किन्हीं दो पॉइंटों के बीच में, एक पहला वाला पॉइंट और एक दूसरा वाला पॉइंट के बीच में, अब हम नापेंगे कि इन दोनों के बीच में कितना पोटेंशियल, अब हम पोटेंशियल ही तो नाप रहे हैं, पोटेंशियल एनर्जी ही तो नाप रहे हैं, बट हम इन दोनों के बीच में पोटेंशियल एनर्जी का डिफरेंस नाप रहे हैं, ठीक है। सो दो पॉइंट के बीच का जो हम लोग डिफरेंस नापते हैं, पोटेंशियल एनर्जी डिफरेंस जो नापा जाता है उसी को हम, सॉरी, दो पॉइंट के बीच का जो पोटेंशियल एनर्जी है उसको हम लोग नापते हैं, ठीक है, यानी डिफरेंस करते हैं, उस चीज़ को हम लोग बोलते हैं पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। सो क्या कह रहा है ये लाइन, लाइन कह रहा है कि the difference between the amount of electric potential, sorry, electric potential energy between two points, दो पॉइंट्स के बीच में इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी को हम लोग क्या कर रहे हैं, नाप रहे हैं इन एन इलेक्ट्रिक सर्किट। एक इलेक्ट्रिक सर्किट में, इलेक्ट्रिक सर्किट भी मैंने अभी आपको बना के दिखाया है। So it's called electric potential difference. So हम लोग उसी को इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं। So electric potential difference is also known as voltage, ये चीज़ याद रखिएगा। दो पॉइंट के बीच का जो हम लोग डिफरेंस नापते हैं उसको हम लोग वोल्टेज ही बोलते हैं, कि इन दोनों के बीच का क्या वोल्टेज है उसको भी हम लोग क्या बोलते हैं, यानी जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस नाप रहे हैं हम लोग उसको शॉर्ट में वोल्टेज भी बोलते हैं। My dear student, कहाँ हैं आप लोग? लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, वरना ये सेशन जो है कंप्लीट होने से रह जाएगा। कंप्लीट करना है यानी 20 डेज में पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री कंप्लीट करनी है और मैथ बहुत जल्दी स्टार्ट करवाना है, तो आपको जो है थोड़ा सा आपको भी जो है वो एफर्ट डालना पड़ेगा, यानी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना पड़ेगा चैनल को, ठीक है, ताकि हमारा भी मोटिवेशन जो है वो बना रहे। ये किसका कॉल आ गया, एक सेकेंड रुकिएगा।
चलिए सो स्टार्ट करें नेक्स्ट, आगे देखते हैं हमारा आगे का क्या है प्रोग्राम, यानी आगे कौन सा टॉपिक है, प्रोग्राम नहीं, अब आगे टॉपिक्स देखेंगे कि हमारा टॉपिक्स क्या कह रहा है। सो आगे हम लोग जो पढ़ेंगे क्या है कि which is equal to the amount of work done to move the unit charge between two points against static electric field. यानी बोल रहा है ये कि जो पोटेंशियल एनर्जी हम लोग पढ़ के आए हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस जिसको हम लोग वोल्टेज बोल रहे हैं, वो इक्वल होता है आपका क्या चीज़ के, तो वो इक्वल होता है work done to move a unit charge, यानी एक यूनिट चार्ज जिसको हम लोग, जिसका कि वैल्यू 1 होता है यूनिट चार्ज का, तो एक work done to move unit charge, एक यूनिट चार्ज जो है मूव कर रहा है between two points against static electric field, यानी एक सिंपल सा जो है फील्ड में जो है एक चार्ज जो है वो मूव कर रहा है, एक सिंपल सा जो है फील्ड है इलेक्ट्रिक फील्ड, उसमें एक चार्ज मूव कर रहा है, उसका हम वर्क डन निकाल लेते हैं तो हम लोग उसको भी वोल्टेज ही, उसको ही हम लोग वोल्टेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उसको ही हम लोग वोल्टेज बोलते हैं। यानी आपका यहाँ पे सिंपल सा वोल्टेज का फॉर्मूला आ गया, voltage is equal to work done multiplied by में चार्ज। ये आपका यहाँ पर क्या बना, आपका एक प्यारा सा फॉर्मूला बन गया, voltage is equal to work done multiplied by में चार्ज जो है वो आपका यहाँ पे एक प्यारा सा फॉर्मूला बन के सामने आ गया। ठीक है my dear student, कुछ गड़बड़ मुझे लग रहा है, मल्टीप्लाइड बाय में तो होना नहीं चाहिए यहाँ, वो यार यही तो मैं बोलूँ, यहाँ मिसप्रिंट कर देते हैं ना तो लोग, तो बहुत ज़्यादा दुख होता है हमें। ये यहाँ पर जो है voltage is equal to work done multiplied by में चार्ज, यानी कि आपका ये नहीं होगा, ये थोड़ा सा यहाँ पे गलत लिखा है फॉर्मूला, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सुधारने की कोशिश करता हूँ, इस जगह पे लिख लीजिएगा आप लोग भी, ठीक है। चलिए सो आपका क्या होता है, वोल्टेज is equal to, याद रखिएगा my dear friend, voltage is equal to होता है ऊपर में आपका वर्क डन होता है और नीचे में आपका क्या होता है, चार्ज होता है। ठीक है, ये चीज़ आप याद रखिएगा, ठीक है। वो थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है तो आप इस चीज़ को जो है थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा, इस पर आप जो है वो ध्यान ना दें, ये जो है आपका ये गलत लिखा हुआ है। So voltage is equal to work done divide by में चार्ज जो है वो आपका यहाँ पे बनता है। Then next उसके बाद वोल्टेज और electric potential difference is donated by, आपको पता है वोल्टेज को हम लोग V से डोनेट करते हैं और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस भी जिसको हम लोग बोलते हैं, ये तो आपको पता होना चाहिए, वोल्टेज और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस सभी पढ़ के आए हैं, दोनों सेम बात है। सो आपका यहाँ से फार्मूला बना क्या, अब हर जगह जो है ये फार्मूला आपका गलत होता चला जाएगा क्योंकि एक जगह गलत हुआ तो सब जगह होगा, ये तो नेचर है मैथ का। सो यहाँ पर ये चीज़ जो है वो आपका गलत है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, V is equal to W by Q, sorry Q <laughs> Q बोल रहे हैं। So V is equal to, V को Q बनाने में जो है वो मज़ा आ गया, अब Q बोल दिए Q को। So V is equal to W by Q is your correct है जो है आपका यहाँ पर बनेगा फॉर्मूला।
सो W यहाँ पे वर्क डन है और Q यहाँ पर चार्ज है। Then SI unit जो है क्या होता है पोटेंशियल डिफरेंस का, तो सबको पता है वोल्टेज होता है। So voltage is your correct answer, SI unit. So SI unit of electric potential difference is volt, सबको पता है, डिनोट करते हैं V से। This is named by the honour of Italian physician थे ये, क्या था नाम उनका, तो उनका नाम था अलेक्जेंड्रो वोल्टा, अपने नाम पर ही रखे थे। क्या चीज, वोल्ट का एसआई यूनिट, सॉरी वोल्ट का कह रहे हैं, पोटेंशियल डिफरेंस का ऐसा यूनिट जो वोल्ट होता है वो अपने नाम पे ही रखे थे, अलेक्जेंड्रो वोल्टा नहीं। ये सब चीज़ आप जो है जानकारी याद रखें छोटे छोटे से, ताकि आपको आंसर राइटिंग में काफ़ी मदद मिल जाए। Then उसके बाद आपका क्या आता है, अब सीरीज उसको देखेंगे क्या है। Since joule is the unit of work, ये सबको पता है यार, वर्क जो है, वर्क का ऐसा यूनिट क्या होता है, जूल होता है। कूलम्ब किसका है, तो कूलम्ब जो है वो आपका चार्ज का ऐसा यूनिट है। सो अब नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट आपका कि 1, यहाँ 1 लिखा हुआ है, यहाँ वोल्ट लिखा हुआ है। So 1 volt of electric potential difference किसके इक्वल होता है। सो अभी हम लोग फॉर्मूला पढ़ के आए हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस का, क्या चीज पढ़े हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस का, यानी V is equal to क्या पढ़ के आए हैं, ओ ये कुछ ज़्यादा ही पतला हो गया। अभी हम लोग पढ़ के आए हैं V is equal to W by Q। So अब हमें 1 वोल्ट चाहिए, सो 1 वोल्ट चाहिए तो हमें 1 जूल काम करना होगा, वर्क को जूल में हम लोग करते हैं ना। सो यहाँ एक साफ साफ लिख लेते हैं, इसको काटते हैं, इस जगह पे करते हैं बढ़िया से। सो अब हमें कह रहा है एग्जामिनर के भाई वोल्ट is equal to, तो आप पढ़ के आए गए वर्क बाई में क्या चीज, चार्ज, ठीक है, ये एग्जामिनर बोला। तो हमने बोला कि हाँ ठीक है, भैया ने तो यही पढ़ाया है। तो एग्जामिनर बोल रहा है क्या कि ठीक है, तो बताओ 1 वोल्ट को आप क्या करिएगा, 1 वोल्ट आप कैसे लाइएगा। सबको पता है वर्क डन को जो है जूल में नापते हैं, तो 1 जूल ले लेंगे ऊपर, चार्ज को हम लोग कूलम में नापते हैं तो 1 कूलम हो जाएगा नीचे। तो ये आपका यहाँ पे बन गया 1 volt is equal to, so 1 volt is equal to 1 joule upon में 1 कूलम जो है होना चाहिए। अब यही चीज़ आपको यहाँ पे लिखा हुआ है, अब देख लेंगे क्या लिखा हुआ है। चलिए आइए, so is equal to 1 joule of work to be done to move charge of 1 coulomb from one point to the another point या फिर another point in a circuit, electric circuit. ठीक है, तो जो मैंने बताया वही चीज़ आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। अब 1 volt is equal to 1 joule divide by में 1 coulomb, so 1 joule by 1 coulomb जो कि मैंने अभी लिखा है, 1 volt is equal to 1 joule, coulomb का इन्वर्स है, ऊपर में -1 होगा, बीच में -1 नहीं होगा, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, करेक्ट कर लीजिएगा। चलिए सो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारा वोल्ट मीटर किसको कहते हैं भाई।
तो देखिए volt meter, so an apparatus, ये एक एपरेटस है जो मेजर करता है पोटेंशियल डिफरेंस। जैसे हमने एम मीटर पढ़ गया था, एम मीटर करंट को मेजर करता है, उसी तरह से वोल्ट मीटर जो है पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करता है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस भी जिसको हम लोग बोलते हैं, बिटवीन टू पॉइंट्स, दो पॉइंट्स के बीच का इलेक्ट्रिक सर्किट में, ये होता है आपका वोल्ट मीटर। सो then उसके बाद गैल्वेनोमीटर किसको कहते हैं, तो गैल्वेनोमीटर पढ़ लीजिएगा, ये भी एक डिवाइस है जो डिटेक्ट करता है करंट को in an electric circuit. Electric circuit में करंट को डिटेक्ट करता है, वो भी कैसा करंट, स्मॉल करंट, यानी काफ़ी छोटा करंट भी अगर उससे पास हो जाए, गैल्वेनोमीटर के मीटर से अगर पास हो जाए तो वो उसको भी डिटेक्ट कर लेता है गैल्वेनोमीटर। ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। चलिए then अब आया आपका ओम्स लॉ, जो कि आपका एग्जाम में काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो टॉपिक बन जाता है ओम्स लॉ। तो अब इसको हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए तो ओम्स लॉ को जो है अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। ओम्स लॉ जो है, सो ओम्स लॉ क्या होता है, कैसे इसको स्टेट करेंगे, यानी कैसे इसको डिफाइन करेंगे। Ohm's law states that potential difference between two points, यानी पोटेंशियल डिफरेंस जैसे हम पढ़ के आए हैं, पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, जब दो पॉइंट के बीच का ही तो डिफरेंस निकलता है, ठीक है। जैसे मैं आपको बोल दूं मैथमेटिक्स में पढ़ाऊं कि 2 और 1 के बीच का कितना दूरी है, तो आप क्या करेंगे, 2 में से 1 घटाते हैं तो यही होता है, इसको ही हम लोग डिफरेंस बोलते हैं। तो आपका यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस हूबहू इसी तरह से काम करता है, ठीक है। चलिए इसको थोड़ा सा अब हम लोग मिटा लेते हैं। चलिए, so potential difference between two points is directly proportional. Directly proportional का मतलब है कि इस तरह का चिन्ह जो है वो आएगा और यहाँ डायरेक्टली रहेगा, डिवाइड में कुछ भी नहीं रहता है, डायरेक्टली में सब ऊपर ही रहता है। ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। सो बोल रहा है कि is directly proportional to the electric current, यानी कि जो वोल्ट है, सॉरी हाँ, पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब हो गया V, जो V है यहाँ पे लिख देते हैं, V जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसको बोल रहा है, इलेक्ट्रिक करंट, यानी I के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एट the constant temperature, एक कांस्टेंट टेम्परेचर। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ये आपके एग्जाम में आता है। ओम्स लॉ का, ओम्स लॉ में क्या चीज़ कांस्टेंट होता है, ये एग्जाम में पूछा जाता है एक नंबर में कि ओम्स लॉ में जो है वो क्या चीज़ कांस्टेंट होता है। तो याद रखेंगे क्या होता है कांस्टेंट, टेम्परेचर जो है वो वहाँ पे कांस्टेंट होता है। चलिए then next उसके बाद देखते हैं, this means potential difference V varies as an electric current. So यानी कि यहाँ पर ये पता चला कि जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो इलेक्ट्रिक करंट पर वेरी करेगा, कि इलेक्ट्रिक करंट कैसा है, ज़्यादा मजबूत होगा तो पोटेंशियल डिफरेंस भी ज़्यादा अच्छा आएगा, कमज़ोर होगा पोटेंशियल डिफरेंस भी चेंज करेगा। तो ये वेरी करता है इलेक्ट्रिक करंट पर कि इलेक्ट्रिक करंट जो है वो कैसा है, उस हिसाब से पोटेंशियल डिफरेंस भी अपना जो है वो बताएगा नेचर। चलिए सो वही चीज़ है, V is directly proportional to I। अब यहाँ से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हटता है या फिर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हटता है, दोनों में से कोई भी हटता है तो एक कांस्टेंट जुड़ता है, तो हमने आर जोड़ दिया कांस्टेंट। तो यहाँ से क्या बना, <clears throat> एक सेकेंड, यहाँ से क्या बना देखेंगे अब। उसके बाद इस सब चीज़ को आप भूल जाइए। उसके बाद अब मैं आपको यहाँ से बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा। इसके बाद आपका यहाँ पे क्या है, V is equal to ये लिखा हुआ है, तो यहाँ से आप I को इधर ले आइए तो V by I हो जाएगा is equal to R। एक तो इस फार्मूला को याद रखिएगा, V by I is equal to R। एक इस फार्मूले को याद रखिएगा, V is equal to R into I, ठीक है। तो ये सब चीज़ को जो है आप याद रखेंगे, आपका यही ओम्स लॉ का फार्मूला है। चलिए then next आगे देखें, आगे बढ़ें। यहाँ पे आर क्या है, तो आर याद रखेंगे, आर आपका कांस्टेंट होता है फॉर ए गिवन कंडक्टर। एक गिवन कंडक्टर में आर जो है आपका कांस्टेंट होता है at a given temperature, temperature यहाँ पे कांस्टेंट होता ही है, दिया रहेगा, is called resistance. So resistance के यहाँ एक तरह से डिफाइन भी है, R is constant for the given conductor at a given temperature and is called a resistance. उसी को हम लोग रेजिस्टेंस बोलते हैं। ऐसे नीचे रेजिस्टेंस का डिफाइन मैंने कर रखा है, देख लेंगे क्या है, क्या चीज़ है, रेजिस्टेंस किसको कहते हैं। तो resistance is the property of conductor. Resistance एक प्रॉपर्टी है कंडक्टर का जो कि रेजिस्ट करता है हमें करता है क्या, वो इलेक्ट्रिक करंट को फ्लो कराने में जो है, ठीक है, वो क्या करता है, रेजिस्ट करता है, उसका अपोज भी बोल सकते हैं, करंट का अपोज करता है रेजिस्टेंस, ये भी मैं आपको बता मतलब कि बोल सकते हैं। चलिए, सो एसआई यूनिट क्या होता है रेजिस्टेंस का, तो ओम होता है, सबको पता है। ओम को डोनेट करते हैं हम लोग, अरे भाई क्यू से थोड़ी करते हैं ग्रीक वर्ड में, ओम को हम लोग इस तरह से जो है वो डोनेट करते हैं, ठीक है। सो डिनोट करते हैं किससे, डोनेट नहीं, डिनोट करते हैं किससे हम लोग ओम को, तो इस तरह से हम लोग डिनोट करते हैं। चलिए then उसके बाद 1 ओम जो है, अब आ गया डेफिनेशन की 1 ओम किसको कहते हैं, तो अभी आप पढ़ के आए हैं resistance is equal to, थोड़ा सा फिर जूम करना पड़ेगा लगता है हमें यहाँ पर, रेजिस्टेंस is equal to क्या पढ़े हैं, पोटेंशियल डिफरेंस बाई करंट। तो यहाँ से हमें 1 ओम, तो रेजिस्टेंस को ओम का, रेजिस्टेंस का ऐसे यूनिट ओम होता है, तो यहाँ पे ये 1 ओम अगर हमें चाहिए तो हमें 1 वोल्ट कराना पड़ेगा, पास करना पड़ेगा ये किसी खास पॉइंट से, और 1 एम्पियर का करंट, क्योंकि करंट हम लोग किसे नापते हैं एम्पियर में, तो 1 एम्पियर का करंट होना चाहिए। और यही चीज़ आपको यहाँ डेफिनेशन में लिखी होगी और इससे ज़्यादा कुछ अलग लिखा नहीं होगा। चलिए देख लेते हैं क्या लिखा है। सो 1 ohm Of resistance R is equal to the flow of 1 ampere of current through a conductor between two points having a potential difference equal to 1। देखिए जो मैंने बोला वही चीज़ आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। सो उम्मीद है आप समझ गए होंगे ये सारे चीज़ कि ये क्या लिखा है, कैसे लिखा है। जो भी चीज़ लिखा था मैंने आपको यहाँ साफ साफ अक्षरों में बता दिया, ठीक है। 1 ओम का कैसे आप डेफिनेशन करेंगे, 1 ओम कैसा होगा, तो 1 ओम जो है क्या होना चाहिए कि एक कंडक्टर में 1 वोल्ट का जो है आपका पोटेंशियल डिफरेंस होना चाहिए दो पॉइंट्स के बीच में, और आपका जो करंट फ्लो होना चाहिए वो 1 एम्पियर का होना चाहिए। तो हम बोलेंगे कि वहाँ पर जो रेजिस्टेंस जो वर्क करेगा वो 1 ओम का रेजिस्टेंस जो है वो वर्क करेगा, या फिर हम बोलेंगे कि वहाँ पे जो रेजिस्टेंस लगेगा वो कितने ओम का लगेगा, तो वहाँ पर रेजिस्टेंस 1 ओम का लगेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे बीच में डिवाइड होगा, डिवाइड छूटा हुआ है, ठीक है। 1 वोल्ट अपॉन में 1 एम्पियर जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, मैंने यहाँ लिख दिया है, इसको आप नहीं देखेंगे तो कोई काम मतलब कि आपका कुछ हो नहीं जाएगा। सो then explanation, जो आपका एक्सप्रेशन है वो क्या है ओम्स लॉ का, it be obeys that electric current, नीचे से electric current through a resistance is inversely proportional to the resistance. जो इलेक्ट्रिक करंट है उस रजिस्टर में, ठीक है, वो आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है रेजिस्टेंस के। अरे यार मुझे साफ दिख रहा है फार्मूला में, फार्मूला मुझे साफ दिख रहा है, resistance is equal to V by I। यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है वो करंट का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल ही तो है, रेजिस्टेंस जो है वो करंट का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल ही तो है, साफ साफ मुझे दिख रहा है ये तो यहाँ पर, ठीक है। और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वोल्ट के, ये तो मुझे साफ साफ दिख रहा है। वही चीज़ आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। It means electric current will decreases. हाँ, अब यहाँ से आपको क्वेश्चन आ सकता है कि अगर हम इलेक्ट्रिक करंट को डिक्रीज करें तो रेजिस्टेंस पर क्या असर होगा। सो आपको देखना चाहिए साथ साथ कि जो इलेक्ट्रिक करंट को अगर हम डिक्रीज करते हैं तो हमको साफ साफ दिख रहा है क्या कि रेजिस्टेंस आपका इंक्रीज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप यहाँ इस जगह पे देखिए, किस जगह पर, ये आप यहाँ पे देखिए जहाँ मैं ये येलो कलर से जो है पेंट कर रहा हूँ कि यहाँ पे रेजिस्टेंस जो है, रेजिस्टेंस वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है करंट के। तो अगर मैं करंट को बढ़ाऊंगा तो रेजिस्टेंस आपका घट जाएगा, और अगर मैं रेजिस्टेंस को घटाऊंगा तो करंट मेरा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर जो है पूछा है आपसे कि इलेक्ट्रिक करंट को अगर मैं घटाऊं तो रेजिस्टेंस पे क्या असर पड़ेगा, तो रेजिस्टेंस आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए with an increasing in resistance, so resistance आपका क्या हो जाएगा, इंक्रीजिंग हो जाएगा, एंड वाइस वर्सा, और उल्टा भी हो सकता है कि अगर इलेक्ट्रिक करंट को बढ़ाएं तो रेजिस्टेंस घट भी सकता है। चलिए एक ग्राफ है इससे ऊपर रिलेटेड इस वाले चीज़ पर, वो हम लोग देख लेते हैं इस ग्राफ को। तो ये रहा है यहाँ पर, इस साइड जो है, इस साइड आपका क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस है, नीचे जो आपका एक्स एक्सिस में है वो इलेक्ट्रिक करंट है। इन दोनों के बीच का ग्राफ आपको जो है वो करना है, तो इन दोनों के बीच का ग्राफ ऐसे सीधे निकलता है, ये चीज़ आप याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ें।
आगे बढ़ जाएं, बताइए। चलिए तो ग्राफ याद रखेंगे। Then उसके बाद देखते हैं next friend, graph of potential difference V versus electric current I, voltage potential difference V आपको यहाँ पे फाइंड करना है। So we know that Ohm's law that, so वही बोल रहा है कि we know that Ohm's law, हम लोग ओम्स लॉ को जानते हैं। क्या जानते हैं ओम्स लॉ में? यही जानते हैं सर जी कि R is equal to V by I हो जाता है। अच्छी बात है भाई, चलिए सही बात है। अब आपको यहाँ पे कह रहा है क्वेश्चन में क्या कि रेजिस्टेंस आपको पता है 15 ओम और आपको करंट आपको यहाँ पे पता है 15 एम्पियर का। तो यहाँ पर आपको पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि V find करके बताओ कि V कितना होता है। ठीक है, तो चलिए बता देते हैं। तो यहाँ से आपका जो है V ही फाइंड करना है, तो I को हम इस साइड भेज देंगे R के तरफ, तो हमारा हो गया V is equal to I multiplied by में R। So V is equal to 15 multiplied by में 15। ठीक है, ये 18 नहीं लिखा है, 15 ही लिखा है। मैं इसको जूम करके लिख देता हूँ, बढ़िया से लिखा जाए। V is equal to में 15 मल्टीप्लाइड बाई में 15, जो कि आपका यहाँ पे बन जाएगा 225। तो यहाँ पे आपका यहाँ पे ये बन जाएगा 225 वोल्ट, 225 वोल्ट ये आपका यहाँ पे V निकल के आ गया आपके सामने। ठीक है, सो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा किस तरह से मैंने ये चीज़ आपको बताया न्यूमेरिकल के थ्रू। सो यहाँ पे एक न्यूमेरिकल भी आपका बन गया, बाकी ये जो है ये इस तरह से ये गलत दिया हुआ है। ठीक है, चलिए then next उसके बाद देखते हैं रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस क्या है? Resistance. So resistance is a property of conductor due to which, पढ़ के आए ऊपर यार, ड्यू टू which resist, ये रेजिस्ट करता है इलेक्ट्रिक करंट को, इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो को ये रेजिस्ट यानी कि अपोज भी बोल सकते हैं, अपोज करता है। अगर ये इलेक्ट्रिक करंट ज़्यादा होगा तो रेजिस्टेंस जो है उसको अपोज करके धीरे करेगा कि भाई इतना स्पीड ना जाया करो, आगे अलाउ कर दिया साहब ने 20 के किलोमीटर के स्पीड से चल रहा है, तू 40 के चल रहा है, थोड़ा सा 20 किलोमीटर की स्पीड को कम कर, ये बोलता है रेजिस्टेंस। ठीक है, चलिए, सो रेजिस्टेंस का कहना ये है कि इसके आगे चेक पोस्टिंग के आगे जितना किलोमीटर से कहा गया है गाड़ी चलाने के लिए उतना किलोमीटर ही चलाना है, यह है रेजिस्टेंस का कहना करंट से। Then उसके बाद एक components that is use to resist the flow of current in a circuit is called resistor. अब जो कंपोनेंट हम लोग यूज करते हैं इलेक्ट्रिक करंट को रेजिस्ट करने के लिए, उस कंपोनेंट को हम लोग बोलते हैं रेजिस्टर। ये चीज़ आप याद रखेंगे, उस कंपोनेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, उस कंपोनेंट को हम लोग बोलते हैं रेजिस्टर।
सो then register नहीं, रजिस्टर बोलते हैं। चलिए सो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आपसे क्या पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में, इन प्रैक्टिकल अप्लायंसेस। अब हम जो है एक वस्तु के साथ जो आपके एग्जाम क्वेश्चन सॉरी जो आपके लैब में जो है वो दिया जाता है रजिस्टर्स, वो एक प्रैक्टिकल करके देखें। So resistor are use to increase और decreases the electric current. Resistor जो है वो यूज़ करते हैं हम लोग किसके लिए, ये इलेक्ट्रिक करंट को इंक्रीज करने के लिए या फिर डिक्रीज करने के लिए हम लोग रजिस्टर का यूज़ करते हैं। फिजिक्स लैब में अगर आप गए होंगे तो आप देखे होंगे वहाँ पर एक जो है अप्लायंसेज यूज़ किया जाता है जिसको कि आगे पीछे घसकाते हैं तो करंट जो है इंक्रीज डिक्रीज होता है, ठीक है। तो वो जो आपका वस्तु होता है, वो जो आपका सामान होता है, वही है आपका रजिस्टर, समझ गए। तो रजिस्टर का ये काम होता है कि वो इंक्रीज या डिक्रीज करता है इलेक्ट्रिक करंट को। Then उसके बाद वेरिएबल रजिस्टर क्या होता है, सेम वही काम करता है वेरिएबल रेजिस्टेंस भी, इंक्रीज और डिक्रीज का ही ये है, उसी को हम लोग वेरिएबल रेजिस्टेंस भी बोलते हैं। सो the component, ऐसा component of an electric circuit, एक इलेक्ट्रिक सर्किट में यूज़ करते हैं हम लोग ऐसा कंपोनेंट जो कि क्या करता है, which is use to regulate the current. Current को ये रेगुलेट करके रखा रहता है, और ये कैसे रखता है रेगुलेट करके, तो without changing the voltage from the source, यानी सोर्स से 220 वोल्ट आ रहा है तो ये भी 220 वोल्ट ही आगे जो है रेजिस्टेंस, इस रेजिस्टेंस के जो वेरिएबल रेजिस्टेंस है इसके बाद भी जो आपका वोल्टेज जाएगा वो आपका 220 वोल्ट ही जाएगा, बट ये करंट को रेगुलेट करते रहेगा, यानी करंट को जो है वो फ्लो कराते रहेगा। ये करंट को ये रोक के नहीं रखेगा, ये करंट को भी साथ साथ में फ्लो कराते रहेगा। ये है आपका वेरिएबल रेजिस्टेंस का मतलब, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वेरिएबल रेजिस्टेंस बोलते हैं। यानी the component of an electric circuit which is use to regulate the current, current को ये रेगुलेट, मेन इसका कहना है वेरिएबल का मेन कहानी यही है, रेगुलेट्स the current, ये करंट को रेगुलेट्स करके रखता है। कैसे, तो without changing the voltage of a source, जो सोर्स से वोल्टेज आ रहा है उसको बिना चेंज किए हुए ये करंट को रेगुलेट्स करते रहता है। Then उसके बाद रियोस्टेट आपका है, रियोस्टेट जो है वो भी एक आपका डिवाइस होता है। This is device which is use to circuit, एक सर्किट में जो है यूज किया जाता है to provide variable resistance, variable resistance को पाने के लिए। और वेरिएबल रेजिस्टेंस का यूज अभी हम लोग पढ़ के आए हैं कि वो करंट को रेगुलेट्स करके रखता है सोर्स से बिना वोल्टेज को क्या करते हुए, चेंज किए बिना ही वो करंट को रेगुलेट करते रहता है। कौन? Variable resistance. Rheostat का काम है कि ये सर्किट में यूज किया जाता है प्रोवाइड करने के लिए वेरिएबल रेजिस्टेंस को। चलिए Then next उसके बाद क्या है, क्या काउजेज है, causes of resistance in a conductor, यानी कंडक्टर में रेजिस्टेंस का क्या कारण है लगाने का, नहीं लगाएंगे तो क्या होगा, अब उसके बारे में यहाँ पे सारा जानकारी है। सो क्या है, flow of electron in a conductor is electric current, यानी एक कंडक्टर में एक इलेक्ट्रॉन का फ्लो ही इलेक्ट्रिक करंट होता है, ये तो सबको पता है, डेफिनेशन भी हम लोग पढ़ के आए हैं। The positive particles of conductor, जो कंडक्टर में जो पॉजिटिव पार्टिकल्स जो फ्लो कर रहा है, क्रिएट एंड हिंड्रेंस, वो क्रिएट करता है कि hindrance to flow electron, electron को फ्लो कराने के लिए जो है वो एक वाइब्रेशन जो है ये प्रोड्यूस करता है, जो पॉजिटिव चार्ज वाला जो कंडक्टर के अंदर है। Because of attraction between, इसलिए क्योंकि जो अट्रैक्शन है उन दोनों के बीच में, यानी पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज के बीच में जो अट्रैक्शन है, this hindrance is causes by resistance, तो ये जो हिंड्रेंस है वो रेजिस्टेंस का काउजेज बन जाता है in which to flow of electricity, electricity को फ्लो कराने के लिए वो रेजिस्टेंस का कारण बन जाता है कि वहाँ पे भाई फिर तो रेजिस्टेंस चाहिए ही चाहिए, ठीक है। इसीलिए हम लोग जो है कंडक्टर में जो है वो रेजिस्टेंस का हम लोग यूज़ करते हैं। क्या चीज़, तो यहाँ पे देख लीजिए, flow of electron is a called an electric current, एक कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन का फ्लो ही होता है electric current. Positive charge particle जो है कंडक्टर में जो है वो क्रिएट करता है हिंड्रेंस को, यानी कि एक तरह की जो है बोले तो <clears throat> energy को क्रिएट करता है, एनर्जी बोल सकते हैं, टू फ्लो इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन को फ्लो कराने के लिए, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह घूमने के लिए जो है वो एक हिंड्रेंस प्रोड्यूस करता है पॉजिटिव चार्ज, जिसके कारण कि एक अट्रैक्शन जो है लग जाता है पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज के बीच में। अब पॉजिटिव और निगेटिव चार्ज के बीच में एक अट्रैक्शन लगता है, तो जो भी आपका वहाँ पे करंट का फ्लो है वो थोड़ा सा जो है वो बढ़ जाता है। So this hindrance is causes by the resistance in the flowing electricity, ये यहाँ पे होगा। Then उसके बाद है फैक्टर अफेक्टिंग, कि रेजिस्टेंस जो है कंडक्टर में यूज़ करते हैं तो कौन कौन सा फैक्टर जो है वो अफेक्ट करना चाहिए, तो उस पर है, तो वो देख लेते हैं। तो आपका क्या क्या होना चाहिए, तो नेचर पर जो है कंडक्टर का, लेंथ पर और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शनल पर जो है वो होता है। अब वो क्यों होता है, कैसे होता है, वो हम लोग एक काम करते हैं। अब यहाँ से जो है फैक्टर अफेक्शन है, फिर उसके बाद क्या है, ये ऐसा यूनिट है, रजिस्टिविटी है, फिर उसके बाद आपका ये, हाँ। सो ये जो है हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। फैक्टर अफेक्टिंग से हम लोग याद रखेंगे कि हमको नेक्स्ट क्लास में फैक्टर अफेक्टिंग से पढ़ना है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। क्लास आपको कैसा लगा ये आप बताएंगे, ये आपका फर्स्ट लेक्चर था। इसी तरह से 20 पार्ट में जो है हम लोग पूरा कंप्लीट कर लेंगे अपने फिजिक्स और केमिस्ट्री को टर्म 2 का, ठीक है। चलिए धन्यवाद इस तरह के वीडियो देखने के लिए, और हम मेरा मोटिवेशन हाई रखने के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.